दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि आप अपने iPhone में iTunes Store को कैसे इनेबल या फिर डिसेबल कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको चले जाना है अपने iPhone की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाते ही इस टाइप का इंटरफेस आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा स्क्रीन टाइम का, आप इस पर क्लिक करिए और उस पर क्लिक करने के बाद करना है आपको नीचे की ओर स्क्रॉल। नीचे की ओर स्क्रॉल करने पर आपको एक ऑप्शन दिखाएगा कंटेंट एंड प्राइवेसी रिस्ट्रिक्शंस का, आप इस पर क्लिक करिए। उस पर क्लिक करने के बाद आप क्लिक करिए अलाउड ऐप्स पे और उस पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाएगा iTunes Store का। यहाँ पे आप इसको बंद कर देंगे तो ये डिसेबल हो जाएगा और अगर आपको इनेबल करना है, डिसेबल था तो फिर आप इस पर क्लिक करके इसको ऑन कर देंगे तो ये इनेबल हो जाएगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।